सो हेलो लर्नर, आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कॉलेज के टॉप ऐसे Final Year Projects के बारे में, वो भी computer science के स्टूडेंट्स अगर आप हैं तो ये सारे के सारे प्रोजेक्ट्स जो इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं ना, वो आपके लिए यूज़फुल हो सकता है। इसके लिए मैंने काफ़ी रिसर्च किया है और अपने सीनियर से भी पूछा है जो अपने कॉलेज के टाइम में शायद प्रोजेक्ट बनाया था, तो उनसे कंसल्ट लेके ये लिस्टिंग मैंने बनाया है, तो आपको बहुत मदद करने वाला है। और इसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन में मैंने Source Code भी डाल दिया है, हर एक प्रोजेक्ट का लिंक डला हुआ है इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वो जाके वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आपके पास कम समय है, चाहे आप माइनर बना रहे हो या फिर Major Project बना रहे हो, अगर आपके पास कम समय है ना तो इन सब प्रोजेक्ट को कंसिडर कर सकते हो और आप टीम बना के प्रोजेक्ट बना सकते हो। मैं इस वीडियो के लास्ट में ये भी बताऊंगा कैसे टीम बनाना आप स्टार्ट करोगे, कैसे कितने लोग होना चाहिए, कैसे स्टार्ट करोगे, कैसे एंड करोगे, कैसे प्रेजेंटेशन दोगे, प्रेजेंटेशन देने का तरीका क्या है। अगर आपको प्रेजेंटेशन देना नहीं आता या प्रेजेंटेशन स्किल्स आपके अंदर नहीं है, आपके टीम के अंदर नहीं है, तो वो भी मैं इस वीडियो के लास्ट में आपको सिखाऊंगा, जो शायद आपको बहुत ज़्यादा मदद आएगा, बहुत काम आने वाली है। तो इस वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें कॉलेज में प्रोजेक्ट क्यों बनाना चाहिए? आपको पता है मार्कशीट से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कॉलेज। जब भी कल को किसी कंपनी में आप इंटरव्यू देते हो तो मार्कशीट से पहले जब इंटरव्यू में आपसे वो पूछते हैं कि आपने कॉलेज में कौन-कौन से प्रोजेक्ट पे आपने काम किया है, क्योंकि क्या होता है कि मार्कशीट वो आपका देखते नहीं है। मार्कशीट तो एकमात्र आपका सर्टिफिकेट है जो आपने पैसे दिए हैं ना कॉलेज में, उसका एक रिजल्ट है। लेकिन उसमें आपने कितनी पढ़ाई करी, कितना मेहनत किया, कितना प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन किया, कितना आपके पास उस चीज़ का प्रैक्टिकल नॉलेज है, ये बताता है कि आपने कौन-कौन से प्रोजेक्ट पे काम किया और आपका रोल क्या था। तो जैसे ही आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देते हो ना, तो वहाँ पे आपके प्रोजेक्ट के बारे में पूछते हैं, इन्हेंसमेंट क्या-क्या आपने तरीका अप्लाई किया, उस प्रोजेक्ट के दौरान आपने क्या-क्या सीखा, ये सब चीज़ आपसे पूछते हैं। देखो एक और चीज़ बताऊं, जब आप कंपनी स्विच करते हो ना, तो स्विच करने के बाद आपसे पिछले कंपनी के बारे में नहीं पूछते कि उस कंपनी में क्या प्रोजेक्ट था, वो पूछते हैं कि कॉलेज के टाइम में आपने कौन-कौन सा प्रोजेक्ट बनाया था। उससे वो आइडिया लगा लेते हैं कि आपका माइंड कैसा है, पावरफुल है या नहीं, आप कर पाओगे या नहीं। तो सबसे पहला आपके लिए जो प्रोजेक्ट है ना, वो है online advertising agency management project. देखो कम समय में मैं बनाने के लिए बोल रहा हूँ, आपको ये नहीं कह रहा कि ऐसा प्रोजेक्ट दे रहा हूँ आप छः महीने या साल भर आप मेहनत करो। आपके पास अगर कम टाइम है ना, if you have very less time, then आप ये सब प्रोजेक्ट के थ्रू जा सकते हो। सबसे पहला online advertising agency management project, इसमें आप तीन तरह की चीज़ बना सकते हो। पहला एडवर्टाइजर होगा, दूसरा पब्लिशर होगा, तीसरा एडमिनिस्ट्रेटर होगा। एडवर्टाइजर वो होगा जिसको एडवर्टाइजमेंट कराने हैं, पब्लिशर वो होगा जो पब्लिश करेगा, उसका रिव्यू करेगा, एडमिनिस्ट्रेटर वो होगा जिस जो इस चीज सारे चीज़ों को मैनेज कर रहा होगा। आप पोर्टल बना सकते हो इसका एक और अपने कॉलेज कॉलेज में दिखा सकते हो। देखो आपको लगेगा कि ऑनलाइन ऐसी बहुत सारी चीज़ें बनी हुई है, लेकिन आप कॉलेज में दिखा रहे हो ना, आपको एक आपका हैंड्स ऑन आइडिया दिखता है कि आप बना आप कितना मेहनत कर पा रहे हो, कि आपने कॉपी पेस्ट किया है या फिर आपने खुद से बनाया है, टीम मेंबर्स के साथ बनाया है।
आप वो नहीं देखता आपके कॉलेज वाले कि जो आपका प्रोजेक्ट है ना वो बिल्कुल यूनिक ही होनी चाहिए। वो देखते हैं कि उसमें आपने कितना कंट्रीब्यूशन दिया, आपका कितना मेहनत है उसमें, राइट? वो देखते हैं। तो आप इसके थ्रू जा सकते हो बनाने के लिए क्या करोगे, या तो पीएचपी के थ्रू बना लेना, अगर पीएचपी नहीं आती तो जेंगो आता है, पाइथन आता है, नहीं तो ऐसी चीज़ है ना पाइथन और जेंगो फ्रेमवर्क, जेंगो फ्रेमवर्क सीख लो, वो आपको एक दिन के अंदर सीख पाओगे, राइट? अगर आपके पास टीम है तो एक दिन में सीख के दूसरे दिन, तीसरे दिन, तीन दिन में प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सकते हो, अगर आपके पास बहुत ही कम समय है तो। आगे और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मैंने बताए हैं, तो उस वीडियो को जरूर देखते रहिएगा। नेक्स्ट आपके लिए जो मैंने चूज किया ना वो है कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट प्रोजेक्ट। ये सब ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिसके बारे में आपको ज़्यादा रिसर्च नहीं करनी है, सिर्फ पता चल जाएगा कि ये प्रोजेक्ट क्या है, कैसे काम करता है, इतने में आपका काम हो जाएगा। तो ये ये वेब बेस्ड सॉल्यूशन जो है ना, जो कस्टमर का रिलेशनशिप, जैसे कि कस्टमर कैसे सामान लेगा, उसका डेटाबेस में एंट्री और एवरीथिंग, जितने भी सारे अप्रोच होते हैं ना, जैसे कि आपने देखा होगा कॉल सेंटर का रिप्रेजेंटेटिव मैनेजमेंट होता है, वो वहाँ पे उसको डेटा मिलता है, राइट? उसको लीड मिलती है, वहाँ से कॉल करते हैं और वहाँ पे टिक लगाते हैं और वो रिव्यू जाता है अपने मैनेजर के पास, वो टीम मेंबर के पास जाता है, वो सबके पास जाता है, राइट? और नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो है online faculty feedback system project in A S P dot net. आप इसको डॉट नेट में ही नहीं, आप जेंगो और पाइथन के थ्रू भी कर सकते हो, पी एच पी के थ्रू भी कर सकते हो। आपका, आपको जिस टेक्नोलॉजी में आपका प्रैक्टिकल इन्हेंसमेंट है ना, जिसमें आपको नॉलेज है, जिसमें आपका एक्सपीरियंस है, या जो भी आता है, या आपके टीम मेंबर्स को जो आता है आप वो कर सकते हो। अच्छा, फैकल्टी फीडबैक सिस्टम तो आप समझ ही गए होंगे, जिसमें सारे फैकल्टीज़ के फीडबैक्स होंगे स्टूडेंट के थ्रू, कॉलेज के मैनेजमेंट के थ्रू, गार्ड के थ्रू, सिक्योरिटी के थ्रू, इनके थ्रू फीडबैक होगा और वो एनोनिमस होगा, राइट? वो इम्प्रूव करने के लिए होगा, ना कि कोई पॉलिटिक्स करने के लिए। तो जब एक्स्ट्रा चीज़ आप ऐड करोगे ना, जिसमें ना आपके टीचर का घाटा है, ना आपके टीम मेंबर्स का घाटा है, ना स्टूडेंट्स का, ना प्रिंसिपल का, ना डायरेक्टर का, तो वो कॉलेज वाले एक्सेप्ट भी करते हैं और उसके साथ साथ वो क्या करते हैं, आपने कॉलेज में इम्प्लीमेंट भी कर देते हैं। और ये काफ़ी अच्छी चीज़, आपका नाम भी हो जाएगा, आपके टीम मेंबर का नाम हो जाएगा कि आपका जो प्रोजेक्ट है वो कॉलेज में इम्प्लीमेंटेड है और वो चल रहा है, तो आपका एक अच्छा खासा एक्सपोजर मिल जाएगा। आप रेज्यूमे में लिख सकते हो कि कॉलेज में आपका प्रोजेक्ट चल रहा है। और उसके साथ साथ जब ये प्रोजेक्ट बनाओगे ना, इसके बाद में और रिसर्च करोगे तो और ज़्यादा आइडिया आपको मिलने वाला है। तो नेक्स्ट जो आपके लिए वो चूज किया है ना, वो है online reservation for rent car in PHP. आप सिर्फ पीएचपी ही नहीं बना सकते, पीएचपी में बनाना थोड़ा सा ईजी होता है क्योंकि वेब बेस्ड पोर्टल जो होता है ना वो पीएचपी में फास्ट बन जाता है, क्योंकि बने बनाई चीज़ें बहुत सारी मिल जाती है, गूगल पर कोड अवेलेबल हो जाते हैं, तो वहाँ पे मिल जाता है। तो कार रेंट का मतलब क्या, जैसे ओला, रैपिडो ये सब करते हैं ना, उसी तरह से कार रेंट का कर सकते हो। उसमें दो तीन तरह का पोर्टल बना सकते हो, एक जिसके पास कार है, दूसरा जो चलाना जानता है, और तीसरा जो मतलब यूज़र है, और तीसरा जो एडमिनिस्ट्रेटर है जो इस चीज़ को मैनेज करता है। तीन पोर्टल मॉड्यूल बना सकते हो और इसमें एक दूसरे को चीज़ें दिखा सकते हो, पेमेंट करा सकते हो, ये सब चीज़। पेमेंट फाइनली मत करना, पेमेंट का लेके डेमो दिखा देना, लेकिन कार एक अलग तरीके से दिखे। आप जो भी कार रेंट की वेबसाइट है ना वो देख लेना और उससे थोड़ा एक्स्ट्रा फैसिलिटी आप ऐड कर लेना। टीम मेंबर के साथ डिस्कस करोगे ना तो बहुत ज़्यादा आइडिया आपको मिल जाएगा। वैसे Source Code मैंने डिस्क्रिप्शन में तो डाल ही दिए हैं। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया है ना वो है online clinic management system project in PHP. PHP मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप कॉलेज में दिखा रहे हो, उससे बड़ी बात यह है कि आपके पास कम टाइम है, तभी तो आप गूगल कर रहे हो, यूट्यूब कर रहे हो, तो कम टाइम में आप ही बना सकते हो। क्लिनिक मैनेजमेंट सिस्टम क्या होते हैं जी? Clinic management system in the sense कि उसके पेशेंट्स का रिकॉर्ड, उसके डॉक्टर का रिकॉर्ड, नर्स का रिकॉर्ड, मेडिसिन का report, report, lab test, everything आप उसमें चीज़ों को मैनेज करा सकते हो कि कौन सा टेस्ट कब हुआ, पेशेंट का नाम या फिर उसका कोई बार कोड या उसका कोई आईडी डालने के बाद उसका सारा डिटेल्स डॉक्टर देख पाए। वैसे नॉर्मली जो सीनियर एग्जीक्यूटिव डॉक्टर्स होते हैं ना, उसको हमेशा खुद से मैनुअली विजिट करना पड़ता है, तो ये फ़ोन और कंप्यूटर में भी देख सकते हैं, इसके लिए आप रेडी कर सकते हो। और Source Code तो इसका डिस्क्रिप्शन में है, साथ साथ अपने टीम के साथ जितना ज़्यादा डिस्कस करोगे उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो है online music library system in PHP. Online music library system मतलब जिस तरह से विंक म्यूजिक है ना, ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, जियो सावन का ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, उस तरह से आप एक वेबसाइट रेडी कर सकते हो जहाँ पर आप म्यूजिक प्ले कर सकते हो। उसके एपीआई आते हैं, ऐसा नहीं कि एपीआई नहीं आते या फिर आपको खुद से म्यूजिक बना के अपलोड करने, नहीं, यू हैव एपीआई. आप गूगल करोगे म्यूजिक का एपीआई बहुत सारे मिल जाएंगे, पाइथन और जेंगो से कर सकते हो, जेंगो एक फ्रेमवर्क है ना, और इसका Source Code तो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला ही है, कैसे और कर सकते हो, उसके बारे में और डिटेल्स पढ़ सकते हो, टीम मेंबर के साथ डिस्कस कर सकते हो और उसको बना सकते हो। वहाँ पे म्यूजिक कैसे दिखा सकते हो, उसके साथ साथ लिरिक्स दिखा सकते हो एंड बहुत सारी एक्स्ट्रा फैसिलिटी ऐड कर रहे हो। मैं आपको एक रॉ आइडिया दे रहा हूँ। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो है online share portal project in Java. अब जावा से ही क्यों? क्योंकि ये बहुत हार्ड होता है। शेयर पोर्टल प्रोजेक्ट का मतलब समझ रहे हो, जैसे आप एक दूसरे को चीज़ें शेयर करते हो ना, तो ये थोड़ा सा रन टाइम में बहुत ही फास्ट और बहुत ही वैल्यूएबल होना चाहिए, बहुत ही परफेक्ट होना चाहिए। इसलिए आप इसको जावा में कर सकते हो, और जावा नहीं आती तो पाइथन और जेंगो के थ्रू भी कर सकते हो, इसमें कोई खास चीज़ नहीं है, एपीआई यूज कर सकते हो। बस ये है कि थोड़ा सा इन्हेंस करना पड़ेगा चीज़ों को कि रन टाइम में काम करे, ज़्यादा समय ना ले और एक एक चीज़ का यूज़र का, एक एक यूज़र का सारी डिटेल्स अलग अलग हो, राइट। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया है ना वो है चैट सर्वर, मतलब instant messenger networking project in Java. Java के थ्रू कर सकते हो। मैंने जावा इसलिए मेंशन किया है क्योंकि ये हार्ड प्रोजेक्ट होता है। Hard project in the sense बहुत सिक्योरिटी के साथ होता है, तो और थोड़ा आ, क्या लाइट वेट नहीं होता है, थोड़ा हार्ड वेट होता है, तो इसलिए आप जावा के थ्रू कर सकते हो। अदरवाइज आप पाइथन और जेंगो के साथ भी कर सकते हो। आपके टीम मेंबर पर डिपेंड करता है कि आपके टीम मेंबर को नॉलेज किस पर्टिकुलर चीज़ का है। अगर जावा आता है तो अच्छी बात है। और चैट सर्वर तो समझ ही गए ना कि एक दूसरे से चैट करने के लिए उसके एपीआई के थ्रू उसका एक आप सर्वर रेडी कर सकते हो, एक क्लाइंट साइड एक यूज़र साइड, तो वो बना के आप चैट कर सकते हो। और रन टाइम में कैसे चैट डिलीवर होगा, उसके साथ साथ व्हाट्सएप का कुछ नए नए लेटेस्ट फीचर्स को ऐड कर सकते हो। टीचर को क्या ही आइडिया लगेगा, और जब नए लेटेस्ट फीचर को ऐड करोगे तो आपका काम बन जाएगा। लास्ट में मैं प्रेजेंटेशन स्किल्स के बारे में बात किया हूँ, तो वीडियो जरूर लास्ट तक देखिएगा।
नेक्स्ट जो आपके लिए चूज़ किया ना वो है online college management system project in Java. Online college management system मतलब ये सीएमएस क्या होता है जी? जब आपने कॉलेज में देखा होगा कि हर चीज़ ऑफलाइन होता है, अगर आपको लाइब्रेरी जाना है तो वो ऑफलाइन, अगर आपको पेमेंट अपलोड करने हैं वो ऑफलाइन, अगर आपको कॉलेज में अटेंडेंस बनाने हैं तो वो ऑफलाइन, डायरेक्टर के पास जाना है तो वो ऑफलाइन, कोई कंप्लेंट करनी है तो वो ऑफलाइन, एग्जाम देने हैं तो वो ऑफलाइन, रिजल्ट देखने हैं तो वो ऑफलाइन, बहुत सारी चीज़ें ऑफलाइन ऑफलाइन है। रिजल्ट तो आजकल ऑनलाइन आ भी जाते हैं पोर्टल पे, लेकिन बाकी सारी चीज़ें ऑनलाइन है, ऑफलाइन है। आप उसको ऑनलाइन कर सकते हो। जब आप ऑब्जर्व करोगे ना एवरीथिंग अपने टीम मेंबर के साथ बैठ के, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कॉलेज में क्या-क्या चीज़ें ऑफलाइन है जिसको अपन ऑनलाइन कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं हेल्प करूँगा, हमारी टीम आपको मदद करेगी। लेकिन जब आप टीम में बैठ के डिस्कस करेंगे ना तो आप पाएंगे कि बहुत सारी चीज़ें हॉस्टल में भी है जो ऑफलाइन है, जिसको आप ऑनलाइन कर सकते हो। तो उसके लिए आप ऑनलाइन मैनेजमेंट, कॉलेज का मैनेजमेंट सिस्टम प्रोजेक्ट बना सकते हो, जिसमें एक एक चीज़ ऑनलाइन कर दो। उससे बड़ी बात यह है कि अपने कॉलेज में सबमिट कर दो, और कॉलेज वाला को अगर अच्छा लगा ना आपकी क्रिएटिविटी, आपकी डिज़ाइन, एवरीथिंग, तो कॉलेज वाला आपको कंसिडर कर लेंगे और उसको कॉलेज में अप्लाई भी कर सकते हैं। और जब एक बार कॉलेज में अप्लाई हो गया ना तो आपका नाम हमेशा के लिए हो जाएगा कॉलेज में, और आपको आप रेज्यूमे पे लिख सकते हो कि आपका ये जो ये प्रोजेक्ट है वो कॉलेज में अभी भी चल रहा है, तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपोजर मिलने वाला है। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो है online bill payment system project in Java, JSP से भी कर सकते हो। तो ये क्या होता है बिल पेमेंट सिस्टम प्रोजेक्ट? तो किसी भी इंस्टीट्यूट में मतलब अलग-अलग ब्रांचेज होते हैं, ठीक है, अलग-अलग ब्रांचेज के साथ-साथ अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं, अलग-अलग टीचर्स, अलग-अलग फैकल्टीज, अलग-अलग एचओडीज, सब कोई अलग-अलग होते हैं। तो उसको एक साथ मर्ज करके एक वेबसाइट पोर्टल रेडी कर सकते हो जहाँ पर वो सारी चीज़ दिखे और वहाँ पे आप मैनेज कर सकते हो। कोई एक दूसरे का एड्रेस देख सकता है, कौन कहाँ पढ़ा रहा है, स्टूडेंट पे कर सकता है, पेमेंट कर सकता है, फीस ऑनलाइन सब कुछ कर सकता है। अलग-अलग ब्रांच की फीस अलग-अलग चीज़ों में होगा, बारकोड होगा, सब कुछ ऑनलाइन हो सकता है। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया है ना वो है online classified city search ads website project in Java. मतलब सिटी सर्च का क्या मतलब होता है जी? सिटी सर्च एड्स वेबसाइट, जहाँ पे एड चलेगा सिटी को सर्च करने के लिए, ठीक है। वो हर अलग-अलग तरह का चीज़ जो जिस सिटी में होगा ना उसको सिर्फ उसी सिटी का ऐड दिखेगा। जैसे अगर आप पुणे में हो तो पुणे से रिलेटेड सारी चीज़ें दिखेगा एड्स उस पर। अगर आप दिल्ली में हो तो दिल्ली से रिलेटेड सारे एड्स दिखेंगे, सारी अच्छी चीज़ें दिखेंगी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी यूनिक प्रोजेक्ट आपको दे रहा हूँ। जैसे उस वेबसाइट पे गए आप, जो प्रोजेक्ट बनाओगे उस पर जाएगा लोग और उस पर लोकेशन डाल देगा, तो उस लोकेशन में जो जो चीज़ें हैं ना उसका एडवर्टाइजमेंट दिखेगा, राइट। एडवर्टाइजमेंट देखेगा, वो कट नहीं करेगा, देखेगा, एडवर्टाइजमेंट की ही प्रोजेक्ट बनाओ। टीम मेंबर के साथ डिस्कस करोगे तो और ज़्यादा आइडिया लगेगा। जैसे कि कोई नया आदमी आया है, वो सर्च करे उस आपके वेबसाइट पे जाएगा और देखेगा कि नियरेस्ट मुझे उसको अगर रूम का कुछ सामान लेना है, मान लीजिए पिलो कवर लेने हैं, बेडशीट लेने हैं, तो वो जैसे ही सर्च करेगा ना उसके नियरेस्ट दिखेगा कि कौन-कौन से अच्छे-अच्छे शॉप्स हैं जो उससे लिस्टेड हैं, जिसकी एडवर्टाइजमेंट चल रही है, वहाँ से शॉप के शॉपिंग कर सकता है। तो बेस्ट काफ़ी रहने वाला है। तो नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो एंड्रॉयड पर्सनल सेफ्टी है। अब कुछ एंड्रॉयड की भी बात कर लेते हैं। अगर आपके टीम मेंबर में किसी को एंड्रॉयड आती है तो ठीक है, वरना आप किसी से कंसल्ट कर सकते हो। जैसे कि यूट्यूब के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक नंबर भी मिलेगा, वहाँ जाके आप उस नंबर पे कॉल करके डिस्कस कर सकते हो अगर आपको प्रोजेक्ट चाहिए तो। कुछ पैसे लेंगे लेकिन आपको प्रोजेक्ट वहाँ से मिल जाएगा और काफ़ी कम समय में भी आपको मिल जाएगा। और अगर आपके पास टाइम बहुत कम है, कॉलेज में सबमिट करने डेडलाइन है और सबने बना लिया और आपने नहीं बनाया, तो विदाउट टीम मेंबर भी आपको वहाँ से प्रोजेक्ट मिल जाएगा, नो इश्यूज। और आप प्रेजेंटेशन स्किल्स भी आपको सिखा दिया जाएगा। साथ साथ एंड्रॉयड पर्सनल सेफ्टी ऐप के अंदर जितने भी सारी सेफ्टी की चीज़ें होती है, emergency lock, emergency number, emergency number पे फ़ोन जाना, और कभी कोई तरह का दिक्कत होता है तो कैसे आप कॉल जा सकता है एक दूसरे नंबर जो रजिस्टर्ड होगा पहले से। तो विमेन को सेफ्टी के लिए आप कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड कर सकते हो। उसके साथ साथ जो जो ज़्यादा एज के लोग होते हैं उसको भी सेफ्टी के लिए आप कुछ ज़्यादा फ़ोन में चीज़ें ऐड कर सकते हो। एक्सीडेंटल इमरजेंसी ऐड ऐड कर सकते हो फ़ोन में कि रिंग हो जाए, ऐसा कुछ अपने टीम मेंबर के साथ डिस्कस करोगे तो और ज़्यादा आइडिया मिल जाएगा। नेक्स्ट जो आपके लिए है school security system SSS using RFID। अच्छा ये क्या होता है जी? आपने देखा होगा कि जब बच्चे अपने घर से निकलते हैं, स्कूल जाते हैं, तो उसकी माँ को बहुत तकलीफ होती है, उसका बच्चा सही से होगा या नहीं, खाना खाया होगा या नहीं, क्या कर रहा होगा, पढ़ाई कर रहा होगा, अटेंडेंस बना होगा या नहीं, टीचर क्या बोल रहे होंगे, पिटाई चल रही होगी, छुट्टी हुआ या नहीं, बस में बैठा है नहीं। ये सारी चीज़ों का एक आप एप्लीकेशन रेडी कर सकते हो जिससे रन टाइम पर मैसेज जाए अपने उसके गार्जियन को कि आपका बच्चा रूम में जा चुका है, आपके बच्चे का अटेंडेंस लग चुका है, आपका बच्चा प्रेयर में है, आपका बच्चा लंच कर चुका है। आप इसे रेडी कर सकते हो। एक फिंगरिंग के थ्रू होगा, फिंगरप्रिंट के थ्रू, कि जैसे ही बंदा बच्चा जो है वो फिंगरप्रिंट पे अपना फिंगर डालेगा, अपना थंब डालेगा, उसके मम्मी पापा के फ़ोन में मैसेज चला जाएगा आपका बेटा जो है वो रूम में इंटर कर चुका है, आपका बच्चा अभी पढ़ाई कर रहा है, आपका बच्चा खड़ा है, आपका बच्चा ने लंच कर लिया, आपके बच्चे ने बस में एंट्री कर दी है और आपका बच्चा पहुंच चुका है, लाइक दैट. तो हर बार फिंगरप्रिंट से ये सारा काम हो जाएगा। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया हुआ है एडवांस टूर गाइड एंड्रॉयड, मतलब वो टूर वाला वेबसाइट तो आपको पता ही है, तो जहाँ पे आप लोकेशन डाल के आप जो टूरिस्ट का अच्छा अच्छा प्लेस है वो देख सकते हो, कौन बंदा टूर पे ले जाएगा उसका डिटेल्स निकाल सकते हो और ऑनलाइन सब कुछ दिख जाएगा। एक ऐसा पोर्टल रेडी कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में तो उसका लिंक है ही, साथ साथ अपने टीम मेंबर के साथ और ज़्यादा डिस्कस करोगे तो उसमें और ज़्यादा चीज़ को इन्हेंस कर सकते हो और ज़्यादा चीज़ को ऐड कर सकते हो। और किसी खास प्रोजेक्ट के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में भी उसका नाम लिख सकते हो। तो नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया है मैंने ERP system for institutes. ERP system for institute का मतलब क्या होता है जी? इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में आपने देखा होगा कि बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। उन डिपार्टमेंट्स के जो आ, वो होता है उसका टास्क होता है, उसको मैनेज करना काफ़ी आसान नहीं रहता है क्योंकि उसको एक्सेल शीट पे लोग मैनेज करते हैं। कॉलेज के प्रोफेसर्स एक्सेल शीट पे या ऑफलाइन कॉपी पेज पे मैनेज करते हैं, रूटीन से लेके एवरीथिंग। नहीं, आप इसका एक प्रोजेक्ट रेडी कर सकते हो। इस प्रोजेक्ट के लिए क्या होगा कि उसमें सारी चीज़ों का डिटेल्स रहेगा, जिसको जो असाइन करने का होगा ना, जैसे कंपनी में जब कोई जॉब करता है तो स्क्रम का फैसिलिटी रहता है। ये स्क्रम का फैसिलिटी अगर कॉलेज में भी हो जाए, उसको ऑटोमेटिक मैसेज आएगा कि आप उसको कौन से क्लास में कौन सा लेक्चर लेना है, वो कौन से डिपार्टमेंट का है, उसका सारा डिटेल्स। तो ये काफ़ी बेनिफिट हो जाएगा, टाइम बचा देगा और स्टूडेंट को भी चीज़ें दिखती रहेंगी और स्क्रम टाइप का चीज़ हो जाएगा कॉलेज में भी। तो आप इस पर अपने टीम मेंबर में और ज़्यादा डिस्कस कर सकते हो, गूगल कर सकते हो और आपको आइडिया मिलता रहेगा। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया हुआ है bus pass with barcode scan. Bus pass with barcode scan मतलब जब भी आप बस में सफ़र करते हो तो आपको ऑफलाइन कैश देने पड़ते हैं। आजकल ऑटो में आप ऑनलाइन पेमेंट कर देते हो, लेकिन बस के अंदर ये फैसिलिटी नहीं होती। तो एक बारकोड सिस्टम कैसे रन टाइम पर जहाँ से जाना है और जहाँ तक जाना है उस उसमें कैसे रन टाइम में आप पेमेंट कर सकते हो। एक वॉलेट का सिस्टम बना सकते हो जहाँ पे पेमेंट ऑटोमेटिक कट जाए, ना नेटवर्क का इशू हो ना कोई चीज़ का इशू हो, और तुरंत पेमेंट कट जाए उस बारकोड पर, और कहाँ से कहाँ जाना है ये भी रजिस्टर हो जाए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। आपको थोड़ा सा मैप यूज करना पड़ सकता है कि अभी कौन से लोकेशन पर है, कौन से लोकेशन पर ये नेक्स्ट रुकने वाली है। नंबर वाइज वन टू थ्री करके आप सेट कर सकते हो और वहाँ पे पहुँचा सकते हो, पेमेंट करा सकते हो, राइट। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया हुआ है smart health consulting project. Smart health consultant consulting मतलब जैसे क्या होता है कि आप ऑनलाइन, आप मेडबडी का नाम सुना होगा, बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं जहाँ पर ऑनलाइन आप उससे कंसल्ट करते हो डॉक्टर से, लेकिन उसमें आप कुछ और इन्हेंस कर सकते हो। ये काफ़ी अच्छा ट्रेंडिंग पे चल रहा है, ये एक्सेप्टेबल भी है। आप उसमें एक्स्ट्रा चीज़ ऐड कर सकते हो और हमेशा टाइम टू टाइम आप उसको मैसेज भेज सकते हो कि आपका ये आपके हेल्थ में ये इशू आने वाली है। उसकी Machine Learning का थोड़ा यूज़ करना पड़ सकता है आपको, ताकि आपके वेबसाइट को आइडिया लग जाए कि आ, उसके बॉडी में क्या प्रॉब्लम होने वाली है, राइट। और आप उसको मैसेज भेज सकते हो ताकि आप डॉक्टर को चेकअप करवा लें, राइट। तो अब आप मैं बात करता हूँ कि आप स्टार्ट कैसे करोगे। बहुत ही सिंपल तरीका है। सबसे पहले एक प्रोजेक्ट के लिए अच्छा खासा टीम बनाओ, टीम में ऐसे बंदे को लाओ जो मेहनत करे थोड़ा सा, क्योंकि तीन से चार दिन में कोई प्रोजेक्ट बना सकते हो जितने प्रोजेक्ट को मैंने डिस्कस किया, और क्योंकि डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके हेल्प के लिए लिंक भी डाल रखे हैं Source Code का, तो ये काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। तो एक अच्छा टीम बनाओ और टीम लीडर बनने की कोशिश करो। अगर आप खुद ये वीडियो देख रहे हो तो टीम लीडर बनो। जब भी आप कोई कंपनी में इंटरव्यू दोगे, देखो हम प्रोजेक्ट क्यों बनाते हैं, इंजीनियरिंग क्यों करते हैं, जॉब मिले, और जॉब में जब इंटरव्यू बैठोगे तो वहाँ बताओगे कि आप लीडर थे, मैनेज किए अपने, तो उसको एक अच्छा इंपैक्ट पड़ता है। और फिर जैसे ही प्रोजेक्ट का टीम बन जाए उसका उसका फ्लो डायग्राम बनाओ, एकदम से कोड पे मत आओ। बहुत से लोग कोड करने लगते हैं एकदम और बार बार trial and error trial and error होने लगता है। सबसे पहले एक डायग्राम बनाओ, उसका प्रोटोटाइप रेडी करो, उसके बाद एक फ्रेमवर्क सीखो कोई, अगर आती है तो अच्छी बात है, तो आती है तो कोडिंग करना स्टार्ट कर दो, नहीं अगर आती है तो उसका एक फ्रेमवर्क पहले सीख लो। जैसे पाइथन से करोगे तो जेंगो सीख लो, जावा से करोगे तो आ, वो जावा की फ्रेमवर्क सीख लो, राइट। तो उसके आप उसके बाद बिल्ड कर सकते हो, लेकिन पहले डायग्राम जरूर बनाओ। नेक्स्ट जो आपके लिए मैंने चूज किया है ना, प्रेजेंटेशन टिप्स। आप कैसे प्रेजेंटेशन दोगे, सबसे पहले प्रिपेयरिंग कर लीजिए उसका प्रोजेक्ट का, ठीक है। उसके बाद एक अच्छा खासा वो आ, एक लर्निंग एनवायरनमेंट रखिए अपने टीम मेंबर का। प्रोजेक्ट के अलावा कुछ भी चीज़ डिस्कस मत करिए, राइट। तो अच्छा एक एनवायरनमेंट खुद ही बन जाएगा। फिर उसके बाद जब भी आप प्रोजेक्ट देने जाओ, एक अच्छा बिगिनिंग करो, मतलब थोड़ा कॉमेडी कर सकते हो, हंसा सकते हो, प्रोजेक्ट के बारे में कुछ नया ऐड कर सकते हो, रट के जाओ ना, रट के जाओ, वहाँ दिमाग से क्या बोलना हो। जब खुद एक अच्छा एनवायरनमेंट बन जाएगा स्टेज पर, जब आप प्रेजेंटेशन दे रहे होगे तो फिर आप मन से बोलना, पहले रट के जाओ दो चार लाइन शुरू के, तो अच्छा एक बिगिनिंग होना चाहिए। प्रेजेंटेशन बनाओ, कैनवा का यूज कर सकते हो, मैं भी प्रेजेंटेशन के लिए कैनवा यूज करता हूँ, आप कैनवा यूज बना सकते हो। अच्छा खासा बेहतरीन डायनामिक प्रेजेंटेशन बनाओ।
और एड्रेस की पॉइंट्स जो आपके प्रोजेक्ट के हैं उसको हमेशा मन में रखो ताकि ऊपर से नीचे तक बोल दो अपने पब क्लास में। फिर एक लास्ट में कंक्लूड विथ स्ट्रॉन्ग एंडिंग, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। एक अच्छा खासा एंडिंग रखो उसकी लास्ट में ताकि मज़ा आ जाए। बीच में आप गलत भी बोलोगे ना, एंडिंग अच्छी होगी। कभी-कभी last impression is also the first impression, right? कभी-कभी अंतिम समय में भी कुछ अच्छा हो जाता है और टीचर की नज़र में आ जाता है। प्रेजेंटेशन जब बनाओ तो हर एक पीपीटी को अच्छे से पढ़ लो। ऐसा नहीं कि आपने प्रेजेंटेशन चला दी और सोच रहे हो ये क्या लिख दिया मैंने और ये इसका मतलब क्या होता है, तो हंसने लगेंगे, ये अच्छा इम्पैक्ट नहीं होगा। तो आप एक अच्छा कंक्लूजन रेडी कर लो उसका लास्ट में कि उसमें आप लोगों में क्या वैल्यू ऐड करने चाह रहे हो, क्या ये वर्थ इट है या नहीं। और उसी के साथ साथ और ज़्यादा अगर जानकारी चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट पे विजिट भी कर सकते हो, W W W dot Codelopment dot com, वहाँ से भी आइडिया लग जाएगा। अगर हमें रीच आउट करना है तो फेसबुक, इंस्टा, LinkedIn और आपका टेलीग्राम, यहाँ भी आप विजिट कर सकते हो। और आपको ईमेल करनी है तो quick at the rate Codelopment dot com पर आप ईमेल कर सकते हो। प्रोजेक्ट से रिलेटेड हम आपको सॉल्यूशन देंगे, हेल्प करेंगे। यार आज के लिए इतना ही। हमने प्रोजेक्ट पर और भी वीडियोस बनाए थे, ये playlist आपको दिख रहा है और ये वीडियोस भी दिख रहे हैं। आप यहाँ से भी जाके कुछ और वीडियोस देख सकते हो अगर आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए प्रोजेक्ट के बारे में। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। तब तक के लिए have a good day, see you, bye bye.